आज़ादी से लेकर आज तक भारत के बीच तीन बड़े युद्ध हो चुके हैं, जिसमें दोनों देशों के सैकड़ों जवानों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। कश्मीर को लेकर भारत-पाक के बीच जितनी भी जंगे लड़ी गई हैं, उसमें सिर्फ जान माल का भारी नुकसान हुआ है और नतीजा कुछ भी नहीं निकला है। लेकिन अब बदलते हालातों के चलते भारत-पाक की सेनाएं अब एक बार फिर संयुक्त अभ्यास कर सकती हैं। जी हां, भले ही ये सुनकर आपको हैरानी हो रही होगी, लेकिन ये सच है। शंघाई सहयोग संगठन में पूर्णकालीन सदस्य बनने के बाद भारत पाक को अन्य एस सी ओ सदस्य देशों के साथ आतंकवाद निरोधी समन्वय के तहत संयुक्त सैन्य अभ्यास करना पड़ेगा। एस सी ओ का सदस्य बनने के बाद दोनों देश रीजनल ANTI –TERRORSIM स्ट्रक्चर का हिस्सा हो जाएंगे, जो सदस्य देशों का सैन्य अभ्यास कराती है। वैसे ये पहली बार नहीं होगा जब भारत-पाक की सेनाएं मिलिट्री अभ्यास करेंगे। इससे पहले भी दोनों देशों की सेनाएं संयुक्त राष्ट्र के सैन्य अभ्यास में हिस्सा ले चुकी हैं। लेकिन बढ़ते तनाव के चलते दोनों देशों के बीच अविश्वास की खाई खुदी पड़ी हुई है, तो वहीं कई मुद्दों को लेकर मतभेद जारी है। ऐसे में देखना दिलचस्प रहेगा कि तल्खी के बीच दोनों देशों की सेनाएं द्विपक्षीय संयुक्त सैन्य अभ्यास करेंगे या फिर बहुपक्षीय संयुक्त सैन्य अभ्यास को चुनेंगे। News Express की रिपोर्ट।